नमस्कार आदाब सस्रीय काल आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने ही चैनल दा बैस्ट गलफ जॉब मैं दोस्तो बहुत दिन बाद सेम वीडियो डाल रहा हूँ टावर क्रेन आप सबको पता है बड़ी बेल्डिगों में क्रेन होती है उससे पहले आप लोगों से ह पिणने में और आपको देखने में तो दोस्तो टावर क्रेन की बात करता है वो चीज होती है जो बिल्डिंग को बनाने के लिए एक मोबाइल क्रेन होती है जो एक टन को जो एक weight को उठाके shifting करती है building by building step by step उपर लेके जाती है वो खुद को भी shift कर लेती है तो tower crane की mobile crane के अलावा एक अच्छी बाद बता दाओ इसके लिए license नीज के लिए safety certificate की जुरूरत होती है UAE में दुबई में जो tower crane की requirement आई है tower crane operator चाहिए जो गलफ return है शिरफ जो किसी भी country से return है गलफ से return है उनके लिए इंटर्व्य है ठीक है और यह 1200 दिराम की salary की job है 1800 दिराम तक इसमें salary है और आपको बता दूँ इसमें सबसे ची बात बता दूँ आपको 8 गेंटे की duty है accommodation transportation company दे रही है टावर क्रेंट का safety certificate बनता है उसके लिए रीगर होता है वोकी टॉपी के बात होती है English आनी जुरूरी है और अगर अरबी की knowledge है तो सबसे बड़ी अच्छी बात है tower crane city में बहुत riskade काम रहता है इसलिए इसके पैसल बंदे चाहिए जो गल्फ से return है जो किसी भी country से return आए वही बंदे इसके लिए चाहिए दोस्तों बता दूँ यह mobile crane का काम नहीं यह सिर्फ tower crane का काम है tower crane operator ही चाहिए और रीगर भी साथ में चाहिए रीगर की भी इसमें requirement है रीगर और tower crane दोनों चाहिए हाफते में 6 दिन काम है महीने में 26 दिन काम करना है 1500 द्राम से लेके 1800 द्राम तक salary है accommodation है transportation है employment visa है दो साल का work permit है दो साल बाद एक side की ticket मिलनी है और एक महीने की leave salary मिलनी है tower crane operator की job है जो गलब से return है उनको 65 पहली बार में ही समझा जाएगा जो return नहीं है उनको थोड़ा से समझाना पड़ेगा fresher भी जा सकते है और returner भी जा सकते है ठीक है दोस्तो जो मेरे दोस्त interested हो वो please इसमें हाथ अजमाले और जाने के लिए त्यार हो जाए थेंक्यू धन्यवाद दोस्तो